गंदवानी में 15 सितंबर साम से ही तेज बारिस का दौर शुरू हो गया था जो की राद भर लगातार जारी रहा बारिस का दौर अगले दिन 16 सितंबर को भी पूरे दिन लगातार चला शेत्र में हो रही लगतार दो दिनों की बारिस ने पूरे दिन की जीवन शर्या को अस्त विस्त कर दिया है गंदवानी की गंदर्व नदी भी उफान पर आ गई है जिससे नदी में हो रही गंदिगी भी साफ तोर पर दिखाई गई है गंधर्व नदी के उफान पर आ जाने से नगर के लोग नदी को देखने पहुँचे नदी पर बने पुल जो की गंधवानी नगर इबंबस स्टेंड को जोड़ने वाला पुलिया है उसकी उपर से भी काफी तेज पानी का बहाव हो रहा है इस तेज बारिस से आसपास शेत्र के नदी नाले तालाप उफान पर आ गए है इस तेज बारिस से गंधर्व नदी के आसपास घरों तक पानी पहुच चुका है शेत्र में हो रही लगतार तेज बारिस के चलते लोग अपने घरों में ही बंद है शेत्र में हो रही लगतार बारिस से धार कलेक्टर प्रियंक मिस्र ने पूरे जिले में शास्की एबम आसाश्की विद्यालों में शनिवार को अफकास खोशित कर दिया है